Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे gripe water के बारे में। gripe water बहुत ही ट्रस्टेड प्रोडक्ट है, बहुत ही ज़माने से लोग इसे यूज़ करते आ रहे हैं, हमारी दादी और नानी के ज़माने से इसे यूज़ करते हैं और अभी भी लोग यूज़ करते हैं इसे। ये जो ब्रांड है बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है और मदर्स के बीच में तो बहुत ज़्यादा फेमस है। ये खास करके newborn babies से लेके तीन साल के बच्चों के बीच में इसे यूज़ किया जाता है। सो गाइज़, आज मैं आपको बताऊंगी gripe water किन किन चीज़ों के लिए आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आप अपने बेबी के लिए इसे देख रहे हैं gripe water, तो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। अदरवाइज़ क्या होता है ना, आप पूरा वीडियो देखेंगे नहीं, आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे। सो पूरा वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी कि gripe water किन किन चीज़ों के लिए यूज़ किया जाएगा। चलिए तो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं कि gripe water किन किन चीज़ों के लिए है। सो फ्रेंड्स, अगर आपके बच्चे के पेट में दर्द है, gas है, अपाचन की दिक्कत है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, colic की प्रॉब्लम है जो कि newborn babies में बहुत ज़्यादा होता है, अगर आपका बच्चा दूध सही से नहीं पी रहा है, पेट में एक मरोड़ जैसी हो रही है, बच्चा बहुत ज़्यादा रो रहा है, परेशान कर रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग कर रहे हैं या फीड करने के बाद बच्चा उल्टी कर रहा है, पूरा मुंह से दूध का दूध सही निकाल रहा है, अगर आप फार्मूला दे रहे हैं, फार्मूला पीने के बाद भी बच्चा उल्टी कर रहा है, पूरा दूध निकाल दे रहा है और फार्मूला जल्दी हज़म नहीं होता है बच्चों को। एंड गाइज, अगर आपका बच्चा दही जैसा भी उल्टी कर रहा है उसके लिए भी है। बच्चा बहुत ज़्यादा बेचैन है, एक जगह नहीं रह रहा है, रोए जा रहा है, परेशान है, शायद आपके बच्चे को कोई चीज़ हज़म नहीं हुई है, इसकी वजह से बच्चा इतना ज़्यादा परेशान कर रहा है। एंड गाइज, अगर आपके बच्चे को दांत आ रहा है, आपको लग रहा है कि बच्चा बहुत परेशान हो रहा है, दांत में दर्द है, बहुत ज़्यादा लूज मोशन हो रहा है, तो गाइज आप इन सारी प्रॉब्लम्स के लिए आप gripe water दे सकते हैं। अगर आप gripe water देते हैं तो बच्चा जो भी खाएगा पिएगा बहुत ही ईजीली डाइजेस्ट हो जाएगा। चलिए तो फ्रेंड्स, अब हम बात कर लेते हैं कि gripe water कब और क्यों देना है। जो भी मैंने आपको सारी प्रॉब्लम्स बताई हैं, अगर आपको उनमें से भी कोई प्रॉब्लम लग रहा है आपके बच्चे के अंदर तो आप gripe water दे सकते हैं। सो गाइस, अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है, आपको लग रहा है बच्चा फीड नहीं कर रहा है या तो फार्मूला नहीं पी रहा, दूध नहीं पी रहा है सही से, तो भी आप gripe water दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर है, कुछ खा पी नहीं रहा है, तो भी आप बच्चे को gripe water दे सकते हैं। सो गाइस, जो छोटे बच्चे होते हैं, खास करके newborn babies होते हैं, उन्हें gas बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उतना ज़्यादा डेवलप नहीं हुआ रहता है, जिसकी वजह से वो कोई भी चीज़ बहुत ही ईजिली डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं। तो आप उन्हें ये gripe water दे सकते हैं। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे gripe water लिखा हुआ है और ये नॉन अल्कोहलिक है। सो गाइज़, अगर आपका newborn baby है और तीन साल के अंदर के जो बच्चे हैं, अगर आप gripe water उन्हें देते हैं तो बहुत ही एक इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, बहुत ही राहत मिलेगी। अगर आपका बच्चा रो रहा है, stomach pain है, gas है, acidity है, indigestion है, अगर आपके बच्चों को दांत भी आ रहा है, जैसे मैंने आपको पहले ही ये सारी चीज़ें बता दी, अगर उनमें से अगर आपको लगता है कि कोई प्रॉब्लम है आपके बच्चों को तो आप ये ग्राइप वाटर देंगे तो उनको एक इंस्टेंट रिलीफ मिलेगा, आराम मिलेगा। सो गाइज़ ये जो ग्राइप वाटर है, मैंने अपने एक लोकल मार्केट से लिया था। ये इसका जो क्वांटिटी है टू हंड्रेड एम एल है और ये टू हंड्रेड एम एल का ही आई थिंक आता है। सो, ये इसका जो प्राइस है ये सेवेंटी फाइव रुपीज़ में मुझे मिल गया था मेरे लोकल केमिस्ट से। और इसका जो सेल्फ लाइफ है थ्री इयर्स मतलब तीन साल तक आराम से चल जाएगा। तो चलिए तो हम बात कर लेते हैं कि किस एज के ग्रुप को कितना आप ग्राइप वाटर दे सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री टाइम्स डेली और यहाँ पे डोजेज मैं आपको बता देती हूँ। तो जब भी आप ये ग्राइप वाटर लेके आएंगे ना, उसके पीछे ये लिखा हुआ आपको मिल जाएगा। तो जो newborn baby है उसको 2.5 पॉइंट फाइव एम एल आपको देना है हाफ स्पून। और एक से छः महीने के बच्चों को आपको फाइव एम एल मतलब उसमें वन स्पून देना है आपको। और छः महीने से लेके बारह महीने के बच्चों को आपको टेन एम एल मतलब टू स्पून देना है। और एक साल से लेके तीन साल के बच्चों को आपको टेन टू फिफ्टीन एम एल मतलब दो से तीन टेबल स्पून टी स्पून देना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये ग्राइप वाटर का ये बॉक्स है और इसके अंदर का ये ऐसा दिखता है और जो आ, वाटर है वो एकदम मतलब पानी के जैसा दिखेगा। तो बेबी को आप दे सकते हैं आराम से। सो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा सजेशन देना चाहूँगी जो कि बहुत ज़्यादा important है। सो, अगर आपका newborn baby है और एक महीने के अंदर का बच्चा है तो ट्राई करें कि उसको एक ग्राइप वाटर ना दें, क्योंकि बच्चे का जो अभी डाइजेस्टिव सिस्टम है वो बहुत ही कमज़ोर है। तो कोई भी आप मेडिसिन ना दे, चाहे वो आयुर्वेदिक हो या तो कोई भी डॉक्टर बोलता है। डॉक्टर जो बोलते हैं अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ही दे, और ट्राई करें कि आप जो अपना जो मदर मिल्क होता है फीडिंग वो दें। तो गाइज़ अगर आप जब भी दूध पिलाते हैं ना तो उसे हर हर फीड करने के बाद आप बर्प दिलाएं। आप जितना अच्छे से उसके बर्प दिलाएंगे, ऐसा नहीं कि हाँ बच्चा कभी कभी तुरंत बर्प कर लेता है, कभी कभी दस मिनट लग जाते हैं बर्प करने में। तो अच्छे से अगर वो ढेकार लेते हैं या बर्प लेते हैं तो उनको डाइजेशन का प्रॉब्लम नहीं होगा। सो, अगर आप फॉर्मूला भी देते हैं तो जितना उसमें लिखा गया है उस हिसाब से अगर आप बनाएंगे, ज़्यादा गाढ़ा नहीं बनाना है आपको, बहुत ही पतला फॉर्मूला बनाना है ताकि बच्चा बहुत ही ईजिली डाइजेस्ट कर पाए। तो ट्राई करें कि newborn baby को, जो एक महीने के अंदर के बच्चों को कोई भी चीज़ ऐसी ना दे। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा मजबूरी है, डॉक्टर नहीं मिल रहा है आपको, रात हो गई है, बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है, और अगर आप डॉक्टर ने कोई चीज़ आपको लिख के नहीं दिया है colic के लिए, और नॉर्मली बच्चों को रात में colic की प्रॉब्लम होती ही होती है, सो आप दे सकते हैं हाफ स्पून। सो गाइस मेरी भी बेबी है जो कि थ्री मंथ की है, तो मैंने उसे एक महीना कुछ भी नहीं दिया था। सो मैंने उसे सेकेंड मंथ से देना स्टार्ट किया है ग्राइप वाटर, और मैं उसको डेली बेस पे नहीं देती हूँ। जब मुझे इसे फील होता है कि हाँ कि अभी उसको colic का प्रॉब्लम हो रहा है, gas हो रहा है, तो मैं इसे सिर्फ उसे रात में हाफ स्पून देती हूँ। और अभी मैं उसको सिर्फ वन स्पून देती हूँ, वो भी कभी-कभी।
और कोई भी चीज़ का आपको बच्चों को आदत नहीं लगानी है। अगर आप कोई चीज़ डेली बेस पे देने लगेंगे, उस चीज़ का असर कम हो जाएगा। तो ट्राई करें कि जब भी आपको लगता है, आपको फील होता है आपका बच्चा बहुत ज़्यादा रो रहा है तो ये आप एक स्पून दे दें, रात में दे दें, और बच्चा बहुत ही आराम से सो भी जाएगा। और डेली कोई भी चीज़ आपको नहीं देना है। मैं सजेस्ट करूँगी ग्राई वाटर भी आप डेली ना दें। यहाँ पे लिखा हुआ है दिन में तीन बार, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि आपको डेली बेस पे नहीं देना है। आपको जब भी लग रहा है कि हाँ आपके बच्चे को डाइजेस्ट कोई चीज़ नहीं हो रहा है तो आप उस समय दे सकते हैं। तो किसी भी चीज़ का आपको आ, मतलब आदत नहीं लगानी है बच्चों को। सो, आप ट्राई करें कि अच्छे से बर्प दिलाएँ तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपका बच्चा मोशन प्रॉपर कर रहा है डेली एक बार कर रहा है और डॉक्टर का मानना है कि सात दिन में एक बार या एक दिन में सात बार मोशन कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आपके बच्चे मतलब कोई भी चीज़ आप बर्प दिला रहे हैं, अच्छे से डाइजेस्ट कर रहे हैं तो आप ये ग्राइप वाटर नहीं भी देंगे तो भी चलेगा। सो ये था मेरी तरफ़ से एक इंपॉर्टेंट नोट जो कि मैं अपने बेबी को डेली नहीं देती हूँ। जब भी उससे प्रॉब्लम होता है तो मैं एक स्पून दे देती हूँ। So guys I hope so ये वीडियो बना के ग्राई वाटर के बारे में आपको बता के छोटा सा जो मैंने आपको सजेशन दिया है, वो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये वीडियो को लाइक करें और जितना हो सके उतना न्यू मॉम्स के साथ शेयर करें। So thank you for watching मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कुछ भी ऐसा डाउट है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछें। मैं ट्राई करूँगी कि आपके सारे सवालों का जवाब देने के लिए। थैंक यू मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट वीडियो में।